Program to find greatest among three numbers. अब हमें क्या करना है कि यूज़र तीन हमें नंबर देगा और हमें फाइंड करना है कि उस तीनों में सबसे जो लार्जेस्ट नंबर है वो कौन सा है। तो इसके लिए पहले हमें ये सोचना पड़ेगा कि आखिर इसके लिए मतलब कैसे हम पता कर सकते हैं कौन सा नंबर ग्रेटर है। तो यानी कि एक नंबर ए हो गया, एक बी हो गया, एक सी हो गया हमारे पास। तो हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, सही। अगर इन दोनों में अगर ये बड़ा हो गया, अगर ये बड़ा हो गया तो हम क्या करते हैं, इससे कंपेयर करेंगे इन दोनों में। अगर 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 यहाँ पे यहाँ पे मैं ट्रू कर देता हूँ और यहाँ पे ये ग्रेटर, कि अगर A is greater than B यानी कि ए बड़ा हो गया तो फिर हम चेक करेंगे कि क्या A is also greater than C। ये तो ऑलरेडी बी से बड़ा है, तो फिर सी से चेक करेंगे। अगर ये सी से भी बड़ा हो गया तो यानी कि सबसे बड़ा नंबर कौन हो गया, ए हो गया। लेकिन ए बी से तो बड़ा है, सही, लेकिन सी से छोटा है, यानी कि इन दोनों में ये बड़ा है और लेकिन इससे छोटा है, तो यानी कि सबसे बड़ा कौन हो गया, सी हो गया। तो यानी कि यहाँ वाला देखा जाए तो या तो ए होगा, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो ए होगा या फिर सी होगा। लेकिन फर्स्ट स्टेप में ही हम चेक कर रहे हैं कि A is greater than B, तो पता चला कि नहीं, फेल हो गया। तो इससे क्या पता चलेगा कि बी बड़ा है। तो अब जब बी लार्ज हो गया तो फिर बी को अब कंपेयर करेंगे किससे, सी से, सही। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बी मतलब लार्ज है तो इसको सी से हमने कंपेयर किया। अब जब सी से कंपेयर कर रहे हैं तो बी अगर सी से भी बड़ा हो गया तो ग्रेटेस्ट कौन हो गया, बी हो गया। लेकिन बी ए से तो बड़ा है लेकिन सी से छोटा है, यानी कि इस कंडीशन में कौन सा ट्रू हो गया, सी हो गया। अब इसी को हम इम्प्लीमेंट करते हैं प्रोग्राम में। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, हमने तीन नंबर लिया, हाँ, number one, number one, two, number two, number three. यहाँ पे मैंने एक ही लाइन में तीनों ले लिया, लेकिन फिर भी अगर आप लिखते हो तीन लाइन तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, यहाँ पे क्या है कि मैंने फर्स्ट क्या किया, नंबर वन और नंबर टू, अभी मैंने जहाँ यहाँ बताया इन दोनों में कंपेयर किया। अगर इसको मैं नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री कर दूँ तो इन दोनों में कंपेयर किया। नंबर वन यहाँ पे क्या होगा, हम्म, हाँ, number one is greater than two, यानी कि number one is greater than two. तो अब अगर ट्रू हो गया तो नंबर वन क्योंकि यहाँ पे बड़ा हो गया, लार्ज हो गया, तो इसके अंदर आ जाए हमारा ये ब्लॉक। ये क्या होगा, नेस्टेड। ये जो हम अभी देख रहे हैं ना, ये हो गया नेस्टेड if else.
नेस्टेड इफ़ मतलब if else inside if तो ये हमारा नेस्टेड का एग्जाम्पल हो गया। तो अब इसमें हम क्या करेंगे कि num one is greater than num two तो अब यहाँ पे नम वन ग्रेटर है तो ये जब ग्रेटर है तो अब फिर इसके अंदर आने के बाद हम दोबारा से चेक करेंगे कि यहाँ पे ग्रेटर ये नम वन क्या नम थ्री से भी बड़ा है? अगर ये नम थ्री से भी बड़ा होगा तो यानी कि परसेंट इज इज ग्रेटर या ग्रेटेस्ट और नम वन यानी कि जो नंबर वन है वो हमारा ग्रेटेस्ट हो गया। लेकिन ये कंडीशन फेल हो जाती है, ये कंडीशन ट्रू है लेकिन ये फेल है, तो यानी कि नम वन यहाँ पे नंबर वन ग्रेटर है लेकिन ग्रेट नंबर थ्री से स्मॉलर है, तो यानी कि एल्स यहाँ पे हमें कंडीशन की ज़रूरत नहीं है, नंबर थ्री इज ग्रेटर. तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। लेकिन अगर नंबर वन जो है ये यहीं पे फॉल्स हो गई, तो यानी कि जब फॉल्स हो गया तो इसके अंदर ये आएगा ही नहीं, ये फॉल्स हो गया तो इसके अंदर ये आएगा ही डायरेक्ट बाहर आएगा, यानी कि एल्स। तो एल्स मैंने यहाँ पे ये कट किया एक रीजन है। अभी इस प्रोग्राम को मुझे जब शॉर्ट करना है, क्योंकि ये इस प्रोग्राम को हम एक लाइन में भी कर सकते हैं, तो फिर लगेगा अरे एक लाइन में कैसे हो सकता है, इतने लंबे प्रोग्राम को हम एक लाइन में भी कर सकते हैं। तो अब क्या होगा, एल्स, अब यहाँ पे क्या होगा कि इससे क्या पता चलता है कि नम वन ये फेल हो गया, यानी कि नम टू इज़ ग्रेटर. तो अब यहाँ पे इसके अंदर आ जाएगा एल्स, और फिर यहाँ पे चेक होगा कि num two is greater than num three, number three. तो नंबर थ्री से अगर नंबर टू ग्रेटर है तो percentage greater, number two is greater, लेकिन नंबर टू ऑलरेडी ग्रेटर है लेकिन नंबर थ्री से अगर क्या ये स्मॉलर है तो नंबर थ्री इज ग्रेटर. यहाँ पे आपको ये इंक्लूड करना है, यहाँ पे मैं ये कर रहा कि अगर दो नंबर नम वन और नंबर टू अगर दोनों इक्वल आ जाए तो इसके अंदर आ जाएगा और यहाँ पे हमारा प्रोग्राम थोड़ी सी मतलब मिस्टेक हो जाएगी। तो इसलिए हमें ये कंडीशन भी यहाँ पे अगर रहे कि if number two is greater than num one तब भी हमारा ये एग्जीक्यूट हो और else number three is greater. तो ध्यान रहे कि ये जो प्रोग्राम है ये तभी एप्लीकेबल होगा, मतलब तभी ये ट्रू है जब सारे नंबर डिफरेंट हो। अगर कोई भी दो नंबर इक्वल आ गया तो यहाँ पे हमारा प्रोग्राम सही नहीं होगा, ये ध्यान देने वाली बात है। और मैं ये आप पे छोड़ता हूँ कि आप ऐसा प्रोग्राम क्रिएट करो कि अगर यूज़र हाँ यहाँ पे टू टू फोर दे या टू फोर टू दे, थ्री फाइव फाइव दे, तो इसमें आउटपुट फोर आए, इसमें फोर आए, इसमें फाइव आए। तो ये हमारा प्रोग्राम तभी ये जो हमने प्रोग्राम अभी जो देखा ये हमारा अप्लीकेबल होगा सेवन एट नाइन पे तो नाइन देगा, फाइव सिक्स सेवन तो सेवन देगा, लेकिन ये इस पे और इस पे फेल करेगा। तो वो आपकी जिम्मेदारी है कि आप खुद से क्रिएट करो अगर समझ में आ गया हो तो ये प्रोग्राम आप लिख सकते हो।